कमोडिटी मार्केट से जुड़ी हर खबर सिर्फ NewsMarkets24 पर। खबर काम की।
नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel news market 24। बात करेंगे आज खाद्य तेल मार्केट में, खाद्य तेल के मार्केट में खास तौर से सोया सरसों सीड के बारे में आज जानेंगे। क्या कारोबार देखा जा रहा है, सरसों सीड में क्या कीमतें चल रही हैं, किस तरह का उतार चढ़ाव ट्रेंड मार्केट में आज आप देख सकते हैं। विस्तार से इस बारे में बात करेंगे, इसलिए हमारे साथ खबरों में आप अंत तक जरूर बने रहिए। सरसों सीड के बाजार में काफी ज्यादा तेजी के साथ कारोबार देखा जा रहा है। फिलहाल के लिए बड़ी गिरावट आने की कोई संभावनाएं नजर नहीं आ रही हैं। बढ़ी हुई कीमतों में तेल मिलों की मांग कम होने से कल के दिन घरेलू मार्केट में सरसों सीड की कीमतें हल्की स्थिर देखी गई। हालांकि बहुत ज्यादा गिरावट फिर भी नहीं बाजारों में आई है। जानकारों के अनुसार सुबह के सत्र में मलेशिया के दाम काफी ज्यादा तेज खुले थे, लेकिन शिकागो में सोया तेल के दाम कमजोर होने के साथ ही मजबूत रिंगिट और निवेशकों की बिकवाली बने रहने से पाम तेल वायदे में कारोबारी दिन के अंत में हल्की सी नरमी दर्ज करी गई। बाजारों में, विदेशी बाजारों में तो आप एक कहीं ना कहीं मिला जुला रुख देखकर चल सकते हैं, लेकिन घरेलू मार्केट में बहुत ज्यादा गिरावट के साथ कारोबार देखा नहीं जा रहा है। सरसों की कीमतें काफी अच्छी खासी मजबूत देखी जा रही हैं। व्यापारियों के अनुसार मलेशिया में पाम तेल के दाम हल्के कमजोर हुए हैं और स-, आ, लेकिन शिकागो में सोया तेल के दाम में काफी बढ़त दर्ज करी गई है। घरेलू बाजार में खाद्य तेल के दाम में 10 से लेकर 15 रुपए तक की बढ़त के साथ बाजार में आप कारोबार देखकर चल सकते हैं। सत्तावन सौ के पार सरसों सीड का आज रेट जा चुका है। जयपुर कीमतें अठावन सौ पच्चीस है, दिल्ली का रेट सत्तावन सौ, हिसार की मंडियों में बावन सौ पचास का रेट देखा जा रहा है। बरवाला का रेट तिरपन सौ पचास रुपए आप देखा जा, आप देखकर चल सकते हैं। ग्वालियर की मंडियों में बावन सौ से लेकर तिरपन सौ के बीच का रेट है। भरतपुर का रेट चौ-, अ, चौवन सौ इकसठ रुपए है। इसके बाद में अगर प्लांट के बारे में बात करते हैं तो बासठ सौ के पार प्लांटों में रेट जा चुका है। सलोनी शमशाबाद का रेट बासठ सौ है, सलोनी डिगनेर कीमतें बासठ सौ पच्चीस है, सलोनी अलवर का रेट बासठ सौ पच्चीस है, पच्चीस रुपए तक की बढ़त दर्ज करी गई है। सलोनी कोटा का रेट इक-, इकसठ सौ पचास रुपए आप यहाँ से बाजारों में देखकर चल सकते हैं। अब मार्केट में घरेलू बाजारों में आज अच्छी खासी तेजी दर्ज करी गई है। सरसों तेल के दाम के साथ साथ सरसों खल के दाम भी हल्के स्थिर नजर आ रहे हैं। हालांकि बहुत ज्यादा आपको नरमी फिलहाल के लिए बाजारों में देखने को नहीं मिलेगी। गिरावट की बड़ी संभावनाएं नहीं है। आने वाले समय में तेजी में आपको और भी सुधार देखने को मिल सकता है। तो आज की खबरों में सिर्फ इतना ही। अगर आज का वीडियो आपके लिए यूजफुल होता है तो आप वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में हमें जरूर दीजिए। मिलते हैं आपसे अगली खबरों के साथ, तब तक के लिए stay healthy, stay safe. Thanks for watching. Bureau report, news market 24।